नमस्कार दोस्तों, आज हम अपने वीडियो में बात करने वाले हैं the aircraft amendment bill 2020 के बारे में, क्योंकि रिसेंटली इसको Rajya Sabha से भी पास कर दिया गया है और यहाँ पर जल्द ही ये एक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो हम अपने वीडियो में जानेंगे कि एग्जैक्टली इसका मतलब क्या है, ये Aircraft Amendment Bill क्यों लाने की आवश्यकता पड़ी, इसकी वजह से क्या-क्या चेंजेस आने वाले हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है StudyIQ आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी preparation और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर न्यूज में देख सकते हो, Aircraft Amendment Bill 2020 passed by Rajya Sabha set to be an act soon. तो यहां पर आप देखोगे तो सबसे पहली बार जब इसको इंट्रोड्यूस किया गया, इस अमेंडमेंट बिल 2020 को, यह किया गया था फोर्थ ऑफ फरवरी लोकसभा में, ठीक है। और ये आपका seventeenth March, that is just यहां पर लॉकडाउन वगैरह जब लगा था उसके जस्ट पहले लोकसभा ने तो इसको पास कर दिया था, लेकिन Rajya Sabha से ये पास नहीं किया, किया गया था। और फाइनली यहां पर फिफ्टीन सितंबर को, यहां पर आपको पता है कि फोर्टीन से जो आपका पार्लियामेंट खुला है उसके बाद फिफ्टींथ को जो है इसको यहां पर पास कर दिया गया है। और यहां पर जो चेंज आएगा ये याद रखिएगा किसके अंदर चेंज आएगा, ये चेंज आएगा आपका एयरक्राफ्ट एक्ट 1934। जी हाँ, 1934 का ये एक्ट है, उसके अंदर अमेंडमेंट किया गया है। और ऑब्वियस सी बात है, ये कौन सी मिनिस्ट्री लेकर आएगी, ये लेकर आएगी आपकी मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन। और ये जो पर्टिकुलर एक्ट है इसका मेन काम क्या होता होगा, इसका मेन काम है कि जितना भी एयरक्राफ्ट एयरलाइन से रिलेटेड मैन्युफैक्चरिंग है, पोसेशन है, यूज है, ऑपरेशन है, सेल है, इंपोर्ट है, एक्सपोर्ट है, जितनी भी चीजें हैं इससे रिलेटेड उसको प्रॉपर तरीके से रेगुलेट करना, यही मेन काम है आपका एयरक्राफ्ट एक्ट 1934 का। तो यहां पर अब एक्ट के थ्रू क्या किया जा रहा है, अब इसको सबसे पहले बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज है, यहां पर ये जो तीन बॉडी है जो लिखा हुआ है आपका directorate general of civil aviation, bureau of civil aviation security और एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट्स इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो, ये तीन बॉडी को एक तरह से स्टैट्यूटरी स्टेटस दिया जा रहा है। यहां पर लॉ के थ्रू यहां पर कुछ चेंजेस किए जा रहे हैं और इनका जो रोल है एक तरह से आप कह सकते हो उसको एक्सपेंड किया जा रहा है। तो किस तरह से रोल एक्सपेंड किया जा रहा है, जैसे कि जो डीजीसीए है यहां पर जो सेफ्टी से रिलेटेड चीजें हैं आपकी एयरलाइंस में, राइट, उसको यहां पर देखेगा और बाकी कुछ फंक्शंस दिए गए हैं बिल के अंदर वो यहां पर देखेगा। जो दूसरी आपकी बॉडी है that is bureau of civil aviation security, तो इसके नाम से आप समझ रहे होंगे जो सिक्योरिटी से रिलेटेड आपके फंक्शंस हैं, ओवरसाइट है, वो ये पर्टिकुलर बॉडी देखेगी। और लास्ट है आपका एयरक्राफ्ट एक्सीडेंट्स इन्वेस्टिगेशन ब्यूरो, तो इससे भी आप समझ गए होंगे यहां पर जो एक्सीडेंट्स हैं, इंसिडेंट्स हैं जो होते हैं एयरक्राफ्ट के, आपने रिसेंटली देखा होगा कोझिकोड वाले एयरपोर्ट पर यहां पर एक्सीडेंट हुआ था, तो इस तरह की जो चीजें होती हैं वहां पर इन्वेस्टिगेशन करना, उसको प्रॉपर रिपोर्ट जारी करना, ये सारी चीजें की जाएंगी। तो यहां पर ये बॉडी तो पहले से थी, तो इसका एक्स्ट्रा क्या इंपैक्ट होगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, तो जो आपका directorate general of civil aviation है, इसको एम्पावर किया जा रहा है ताकि ये और ज्यादा पेनल्टीज इंपोज कर सकें। अगर यहां पर एयरलाइंस, कोई इंडिविजुअल किसी तरह की कुछ दिक्कत करता है, प्रॉब्लम क्रिएट करता है, तो यहां पर डीजीसीए के पास और ज्यादा पावर आ जाएगा कि उनके ऊपर प्रॉपर तरीके से जो पेनल्टीज हैं वो यहां पर इंपोज की जा सके। और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं कि अभी के लिए अगर आप देखोगे तो मैक्सिमम जो पेनल्टी लगा सकती थी ये बॉडी वो थी जस्ट 10 लाख रुपीस। अब इसको बढ़ाकर कर दिया गया है 1 करोड़ तक। तो 1 करोड़ रुपए तक यहां पर जो पेनल्टी है वो इंपोज किया जा सकता है डीजीसीए के द्वारा। अब यहां पर यह चीज आप मत समझ लेना कि इनके द्वारा जो भी डिसीजन लिया जाएगा वो फाइनल हो जाएगा। मतलब कि अगर इसने कह दिया कि किसी एयरलाइन के ऊपर 50 लाख का फाइन लग गया तो ये फाइनल होगा। देखिए हाँ, मैक्सिमम टाइम तक ऐसा होगा, लेकिन यहां पर जो मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन है उनके पास फाइनल पावर है कि अगर वो चाहें तो इन बॉडीज के द्वारा अगर कोई भी डिसीजन लिया गया है तो उसको एक तरह से मॉडिफाई कर सकते हैं, उसको चेंज कर सकते हैं। मतलब कि यहां पर ये इनके पास फाइनल अथॉरिटी होगी मिनिस्ट्री ऑफ सिविल एविएशन के पास। लेकिन यहां पर एक और सवाल आता है कि ये जो अमेंडमेंट है इसको लाने की क्यों आवश्यकता पड़ी। तो यहां पर मैंने जैसा कि आपको स्टार्टिंग में ही बताया था कि हमारे देश के अंदर ये जो एयरक्राफ्ट एक्ट 1934 है ये सारी चीजों को रेगुलेट करता है। इसके अंदर सभी प्रोविजंस हैं, मैन्युफैक्चरिंग से लेकर पोजेशन से लेकर, यहां पर इसके द्वारा कई सारे आपके प्रोविजंस हैं related to safety and standard है, राइट। और आपको पता होगा एक इंटरनेशनल बॉडी है ICAO, that is International Civil Aviation Organisation. इसके ऊपर मैंने लास्ट में एक क्वेश्चन भी रखा है एमसीक्यू, वो आप करना। लेकिन या यहां पर क्या होता है कि जितने भी ऑपरेशंस कैरी आउट किए जाते हैं हमारे देश में या फिर हमारे देश से कोई भी फ्लाइट बाहर जाता है, तो इन सभी चीजों का जो रेगुलेशन है, एक स्टैंडर्ड क्या होगा। ऐसा तो हो नहीं सकता कि हम अपने देश का एक अलग स्टैंडर्ड अपनाएंगे और बाकी देश अपना अलग स्टैंडर्ड बनाएंगे। एक कॉमन स्टैंडर्ड होना चाहिए। उन सभी चीजों को कौन रेगुलेट करता है? ये एक इंटरनेशनल बॉडी है, इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन, इनके द्वारा किया जाता है। तो यहां पर इनके द्वारा कई सारे सजेशंस दिए जाते हैं, कई कई सारे चेंजेस किए जाते हैं। तो इन सारे चेंजेस को हमारे देश के अंदर भी अपनाना चाहिए। तो समय समय पर क्या होता है कि सरकार 1934 के एक्ट के अंदर कुछ अमेंडमेंट लाती रहती है ताकि आईसीएओ के द्वारा जो भी चेंजेस बताए गए हैं यहां पर उसको अपनाया जाए। तो इसीलिए यहां पर सरकार इस चीज को लेकर आई है। लेकिन यहां पर आपके मन में एक और सवाल आ सकता है कि आखिरकार ये जो अमेंडमेंट लाया गया है इसको अभी क्यों लाया गया है, ये पहले भी तो ला सकती थी, कुछ चेंजेस वगैरह करना था। तो, तो यहां पर देखिए क्या हुआ था, ये जो पर्टिकुलर इंटरनेशनल बॉडी है आईसीएओ, इनके द्वारा मैंने जैसा कि बताया कि यूनिवर्सल सेफ्टी ओवरसाइट देखा जाता है, इनके द्वारा ऑडिट कराए जाते हैं अलग अलग कंट्रीज के एयरलाइंस के, सिक्योरिटी देखा जाता है कि भारत की जो एयरलाइंस है वो प्रॉपर सिक्योरिटी तरीके से इसको कर रही है कि नहीं, बांग्लादेश में जो एयरलाइंस चल रहे हैं क्या वो सही से ऑपरेट कर रहे हैं कि नहीं। यहां पर रेगुलरली जो है उनके द्वारा ऑडिट्स कराए जाते हैं। जी हाँ, इनके द्वारा ऑडिट्स कराए जाते हैं हमारे देश में सभी देशों के अंदर, ताकि प्रॉपर सेफ्टी और सिक्योरिटी हो। और सिर्फ यही नहीं, ये तो एक आपकी बॉडी हो गई, इसके अलावा भी मैं आपको बता दूं जो यूनाइटेड स्टेट्स है वो अपना एक अलग से ऑडिट कराता है। यूनाइटेड स्टेट्स ये कहता है, अमेरिका ये कहता है कि हमारे देश के साथ जितने भी देशों का संपर्क है एयरलाइंस का, उनको हमारे तौर पर यहां पर गाइडलाइंस फॉलो करने होंगे। मतलब जितनी फ्लाइट्स हमारे देश में आ रही हैं और जितनी फ्लाइट्स हमारे देश से बाहर जा रही हैं, उनको हमारे तर्ज पर यहां पर ऑडिट कराना होगा। और ये कराया जाता है आपका फेडरल एविएशन एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा, ठीक है। तो यहां पर क्या हुआ कि जो हमारा भारत है वो इन दोनों के साथ सिग्नेटरी है। ये जो आपका आईसीएओ हो गया और यहां पर एफएए जो कि यूनाइटेड स्टेट्स की बॉडी है, दोनों के साथ सिग्नेटरी है, उनके साथ पार्टिसिपेट करता है। तो इन दोनों बॉडी के द्वारा हमारे देश के अंदर ऑडिटिंग कराई जाती है। जैसे कंपनीज वगैरह की ऑडिटिंग होती है, कुछ इसी प्रकार से यहां पर भी होती है देखने के लिए, ताकि सही से चीजें ऑपरेट हो रही हैं कि नहीं। तो यहां पर ऐसा सोर्सेज के द्वारा ऐसा पता चला है कि 2012 और 15 में, ठीक है, यहां पर ये ऑडिटिंग कराई गई थी और यहां पर ऐसा पाया गया कि हमारे देश के अंदर ये जो सेफ्टी और प्रॉपर प्रोसीजर के तौर पर चीजें चलनी चाहिए वो सही से चल नहीं रही हैं, और इसलिए यहां पर आवश्यकता है कि जो 1934 का एयरक्राफ्ट एक्ट है इसके अंदर चेंजेस लाए जाएं। तो यही चीज यहां पर बताया जा रहा है कि इन सारे चीजों को देखते हुए फाइनली सरकार ने कहा है कि चलो हम यहां पर इसके अंदर अमेंडमेंट लाएंगे और फाइनली इसको जो है पास कर दिया गया है। तो इस अमेंडमेंट के थ्रू यहां पर बेसिकली जो मैंने आपको बताया कि यहां पर ऑडिटिंग में पाया गया कि सही से चीजें चल नहीं रही हैं, तो क्या-क्या चेंजेस लाने की जरूरत थी। यहां पर एक चेंज हो गया कि रेगुलेटरी के अंदर प्रॉपर रिकॉग्निशन देना, जैसे कि मैंने तीन बॉडी आपको बताया ना अभी आपको, डीजीसीए हो गया और जो तीन बॉडीज थी आपकी, तो यहां पर उनको प्रॉपर रिकॉग्नाइज करना, तो ऑलरेडी इस एक्ट के थ्रू कर दिया गया, मैंने आपको बता दिया। यहां पर जो फाइन्स वगैरह है इसको और ज्यादा एनहेंस करना, मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि दस लाख से लेकर इसको एक करोड़ कर दिया गया है। और जो ऑफिसर्स वगैरह हैं, डिपार्टमेंटल ऑफिसर्स हैं, उनको एम्पावर करना, तो इस एक्ट के थ्रू इनको भी एम्पावर कर दिया गया है। तो यहां पर ये जो एक्ट है बेसिकली आप कह सकते हो कि जो इंपॉर्टेंट चीजें थी हमको करनी थी उसको हमने किया है। तो आई होप कि ये जो पूरा वीडियो था रिगार्डिंग सरकार ये जो लेकर आई है, इसमें आपको चीजें समझ में आ गई होंगी। और जाने से पहले जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये एक क्वेश्चन है regarding international civil aviation organisation, तीन स्टेटमेंट इससे रिलेटेड दिए गए हैं, इसको ध्यान से करिएगा। इसका आंसर मैं काम करूंगा अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टाग्राम पर नहीं हो तो आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर इसको, इसका आंसर ले सकते हैं। तो लेट्स सी कि आप में से कितने लोग इसको राइट कर पाते हैं। आई होप कि ये जो पूरा वीडियो था यहां पर आपको कुछ जानने को मिला होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.